यहाँ से आप सभी देख भी सकते हैं Drashan nagar का पूरा नाम किस तरीके से हम आप सभी को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो देख सकते
ये हमारी अल्ट्रासोनिक मशीन है, ये हमारा पास बॉक्स है, ये पैकिंग मशीन है, तो हमारी ETO machine है, ऑटोक्लेव मशीन है।
हैं। अच्छा, ये कैसे काम करता है? अच्छा, इसका क्या क्या काम है?
अरे खोलने क्या मतलब।
तो जो आप बाहर से देखते हैं ब्लू कलर का, ये वो गली आ रहा है, देख सकते हैं कितना लंबा है। तो यहाँ से आप सभी देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से hospital दिखता है, इस तरीके से, और सामने ये पूरा Drashan nagar है यहाँ से वहाँ तक। तो देख सकते हैं ये Drashan nagar का hospital. जय श्री राम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो जैसा कि आप सभी हमारे पीछे देख सकते हैं कि Drashan nagar hospital है। तो हम अपने बारे में बताएं तो हमारा नाम दिलीप कुमार साहू है। तो हम लोग आए हुए हैं Drashan nagar में। आज जो नया hospital हमारे पीछे देख सकते हैं जो बन के तैयार हुआ है, तो इसी को दिखाने के लिए आए हुए हैं कि जहां पर हमारा प्रभु श्री राम जी का मंदिर बन रहा है और टूरिस्ट प्लेस बन रहा है, इतने खूबसूरत बन रहा है। तो अगर ये सब बनने के बाद अगर hospital ना बने तो फिर क्या बात रहे। तो देख सकते हैं हमारे पीछे ये hospital है, तो हम आप सभी को दिखाने की कोशिश करेंगे बैक कैमरे से। तो देख सकते हैं ये Drashan nagar का hospital है, जो कि राष्ट्रीय दशरथ स्वशासी राज चिकित्सा महाविद्यालय एवं संबंध चिकित्सालय अयोध्या। तो देख सकते हैं कि कितना पूरा खूबसूरत बनाया गया। उधर हमारा छोटी बिल्डिंग है, छोटा hospital है। तो हम आप सभी को पास में लेके चलेंगे, इसके अंदर में दिखाने की कोशिश करेंगे कि कितना ये कंप्लीट हुआ है। तो इधर से हम लोग एंट्री करेंगे, जो कि ये सामने वाला प्रवेश द्वार 1 है, जो कि यहाँ पे लिखा भी है। तो हम लोग इधर से ही एंट्री करेंगे इसके पास में, और देख सकते हैं कि कितना बड़ा ये hospital बनाया गया हुआ है। तो आइए चलते हैं इसके अंदर में, आप सभी को दिखाते हैं। देख सकते हैं आप हमारे सामने ये प्रवेश द्वार 1 है और ये गेट है। और यहाँ पे देख सकते हैं कितने बड़े बड़े इसके पिलर बनाए गए हुए हैं कुछ इस तरीके से। और इधर बाइक वाइक भी कुछ खड़ी हुई हैं। तो हम लोग इसके अंदर में चलेंगे, देखने की कोशिश करेंगे यहाँ पे कितना काम हुआ है और अभी कितना बाकी है। तो आइए चलते हैं। तो जैसे ही आप गेट से एंट्री करेंगे तो इधर राइट साइड में आप हमारे सीढ़ी भी देख सकते हैं, ऊपर जाने का रास्ता है। और इधर दो लिफ्ट भी है, तो इधर देख सकते हैं बेड लिफ्ट, लिफ्ट। और यहाँ पे देख भी सकते हैं पूरा सब लिखा भी गया हुआ है। तो हम लोग चलेंगे आगे की तरफ और क्या क्या है इसके अंदर में जानेंगे। तो इधर देख सकते हैं यहाँ पे रेड जोन बनाया गया हुआ है, जो कि यहाँ पे आप सभी पढ़ भी सकते हैं। और अभी इसके अंदर में अभी सब बेड वेड रखे गए हैं, जो कि अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। तो इन सबको पूरा रेडी किया जा रहा है। और इधर आप सामने देख भी सकते हैं ऑक्सीजन पाइप भी इसके अंदर लगाया गया हुआ है, जो कि ये सब का भी काम हो रहा है। और इधर भी देख सकते हैं ये रेड जोन है, इसके अंदर हम लोग चलेंगे, आप सभी को दिखाते हैं। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं काउंटर पूरा बनाया गया है, मरीज के लिए पूरा बेड है, बिल्कुल ऑटोमेटिक देख सकते हैं, एकदम VIP। और यहाँ पे पूरे ऑक्सीजन की पाइप भी किनारे किनारे दौड़ी हुई है। इधर पूरे AC भी लगी है मरीजों के लिए, देख सकते हैं यहाँ पर।
और ये सब अभी कुछ सेट नहीं हुआ है, जो कि बहुत जल्दी सब सेट होंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं पूरे हॉस्पिटल में हर डिपार्टमेंट में यहाँ पे कुछ इस तरीके से फायर इंडिकेटर लगाया गया हुआ है, जो कि इमरजेंसी सुविधा के लिए यहाँ पे देख भी सकते हैं कुछ इस तरीके से है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से रिसेप्शन काउंटर बनाया गया हुआ है, देख सकते हैं बेहद खूबसूरत, जो कि सब पूरा बन के कंप्लीट हो गया है। बस कुछ ही दिनों का और इंतज़ार रहेगा, जो कि बहुत जल्द ही इसका उद्घाटन भी होगा। तो यहाँ पे लोगों को दिक्कत ना हो इसलिए जगह जगह पर लोगो लगाए हुए हैं, ताकि लोग पढ़ के समझ जाएं कि यहाँ पे क्या चीज़ है। आप सभी को बताते चले तो इस हॉस्पिटल में, पूरे हॉस्पिटल में 3 गेट बनाए गए हुए हैं, जो कि एक उत्तर दिशा में है, एक पूरब दिशा में है और एक पश्चिम दिशा में है। ये गेट बनाए गए हैं और जितने गेट हैं हर गेट के पास में लिफ्ट लगाए गए हुए हैं और सीढ़ी भी दिया गया हुआ है लोगों के लिए बेहतर सुविधा के लिए यहाँ पे, ताकि किसी को कोई भी परेशानी ना हो। देखिए यहाँ पर पूरा सभी लोग देख भी सकते हैं, यहाँ पे ECG room है और इसी के बगल में ठीक एक्सरे रूम है। यहाँ पे किसी को दिक्कत ना हो तो यहाँ पूरा सब लिखा हुआ है, डायरेक्शन दिया गया हुआ है। और ये है अल्ट्रासाउंड रूम, जो कि यहाँ पे आप सभी पढ़ भी सकते हैं। और इसी के आगे लिखा हुआ है डॉक्टर ऑन ड्यूटी, यानी इसके अंदर में डॉक्टर लोग बैठेंगे जो कि ऑन ड्यूटी रहेंगे। तो अभी हम लोग ग्राउंड फ्लोर पर ही हैं, जो कि ग्राउंड फ्लोर देखा आप सभी ने कितना पूरा कंप्लीट हो गया है और पूरा देख सकते हैं पूरा फर्श भी तैयार है। और ये सब गेट है, ये है उत्तर दिशा का गेट और ये है पूरब दिशा का गेट सामने का। तो हम लोग चलें पूरब दिशा की गेट में। तो यहाँ पे देख सकते हैं इमरजेंसी वार्ड है, जो कि इमरजेंसी जितने भी केस आएंगे यहाँ पे आप सभी पढ़ भी सकते हैं। ये इमरजेंसी वार्ड है और इधर नर्स ऑन ड्यूटी है, देख सकते हैं यहाँ पर। और ये है ग्रीन जोन, यानी जो मरीज लोग ठीक हो जाएंगे तो उसके बाद भी यहाँ पे कुछ दिन के लिए रखे जाएंगे, तब उनको डिस्चार्ज किया जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट ऑपरेटिव वार्ड है, जो कि यहाँ पे भी कुछ बेड रखे गए हुए हैं यहाँ पर। और ये इमरजेंसी OT ward है, जो कि ग्राउंड फ्लोर पर ही है। और सामने देख भी सकते हैं ऑपरेशन थिएटर बनाया गया है, यानी कि जो छोटे मोटे इमरजेंसी केस आते हैं तो उनको इसी के अंदर में दिखाया जाए, मतलब उनका इलाज किया जाए। अब हम आप लोग को लेके चलेंगे CSSD ward में, जहां पे ऑपरेशन करते समय किन टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है और कितनी सावधानी से किया जाता है। तो आप सभी वीडियो में बने रहिएगा, तो आप सभी को दिखाते हैं ऑपरेशन रूम में चल के।
कैप मास्क ना मास्क खत्म है, कैप बा सर्जन कैप बा राजू।
तो हम लोग चलेंगे अब SSD ward में, जो कि आप सभी को दिखाते हैं कि जो ऑपरेशन करते समय जो भी टूल्स का इस्तेमाल होता है उनको किस तरीके से साफ़ किया जाता है, किस तरीके से उसका यूज किया जाता है। तो हम लोग मिलते हैं SSD in charge से, तो आइए मुलाकात करते हैं। जो कि देख सकते हैं यहाँ पे सामने CSSD in charge है, जो कि हम लोग इसके अंदर में चलेंगे। यहाँ पे हैं अवधेश प्रताप वर्मा जी, जो कि ये इंचार्ज है यहाँ के। तो इनसे हम जानकारी लेंगे कि यहाँ पे कैसे क्या क्या टूल साफ सफाई होती है।
ये रिसीविंग एरिया है जो कि यहाँ पे आप सभी पढ़ भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। आइए अब हम लोग जानते हैं इन्हीं के जुबानी कि किस तरीके से टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है, कैसे साफ सफाई किया जाता
ये सर हमारा रिसीविंग एरिया है।
है।
ओटी से इंस्ट्रूमेंट आते हैं, वो हम रिसीविंग एरिया में पहले रिसीव करते हैं उसको। रिसीव करने के बाद फिर ये हमारी वॉश बेसिन है, यहाँ पहले उसको साफ़ पानी से धुलते हैं। साफ़ पानी से धुलने के बाद ये हमारी अल्ट्रासोनिक मशीन है, इसमें ये LP2 मतलब तमाम तरह के केमिकल आते हैं, वो केमिकल डाल के 40 डिग्री 60 डिग्री टेम्परेचर पे इस पर गर्म किया जाता है। अल्ट्रासोनिक है, वाइब्रेशन करके धुलती है। उसके बाद इसमें से निकाल के हम साफ़ पानी से धुलते हैं अपने वाटर गन के भी माध्यम से, और फिर या वॉश बेसिन का पानी है ही है। उसके बाद हम अपने एयर गन से, एयर से उसको सुखाते हैं, इंस्ट्रूमेंट को सुखा लेते हैं। उसके बाद उसको हम ट्रे में रख के अपने पासिंग एरिया से पास बॉक्स के थ्रू, ये हमारा पास बॉक्स है, पास बॉक्स के थ्रू हम उसको पैकिंग एरिया में भेजते हैं।
तो जो कि सामने देख भी सकते हैं कि किस तरीके से भैया ने बताया, और यहीं पे पूरा टूल्स रखा जाता है जो कि उधर ऑपरेशन रूम में उधर
मतलब स्टेराइल एरिया में रखने के लिए, पास करने के लिए पास बॉक्स है मेरा।
देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बनाया गया। जैसे इधर आप सभी ने देखा कि खुला है तो उधर भी खुल सकते हैं, ये डबल डोर है।
डबल डोर पास बॉक्स, हाँ, ये डबल डोर पास बॉक्स होता है। इसमें ये डोर बंद होने के बाद भी वो डोर खुलेगा, ताकि इसमें से कुछ उसमें कीटाणु न जा सकें। पैकिंग स्टाइल जोन है, स्टराइजेशन जोन है।
पैकिंग जो चलिए।
हमारा एक एम्प्लॉई इसमें रहेगा।
अच्छा,
अब आपको दिखाना है तो चल रहे हैं।
हाँ चलते हैं।
बाकी हमारा जो एम्प्लॉई इसमें रहता है वो इसी में काम करता है और कहीं इधर उधर नहीं काम करता है।
अच्छा,
वो पास बॉक्स के थ्रू ये यहाँ से अपना सामान लेता है।
तो देखा आप सभी ने, पहले हम लोग उधर से उन्होंने टूल्स दिया, फिर यहाँ पे अंदर में ले सकते हैं टूल्स को। आपकी अपनी भाषा में हम आप सभी को बता रहे हैं कि समझ सकते हैं इसको, तो देख सकते हैं किस तरीके से स्लाइड जोन है ये।
ये हमारा पैकिंग एरिया है, इसमें इंस्ट्रूमेंट आता है तो उसको अरविंद वो ट्रे ले आओ।
अच्छा, ये कौन सी मशीन है?
ये पैकिंग मशीन है।
अच्छा, ये कैसे काम करता है?
तो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो इंस्ट्रूमेंट इसमें रख के इस रैपिड सीट से हम पैक करते हैं।
अच्छा, इस तरीके से पैक किया जाता है।
इसका मतलब पैक करने के बाद इस तरीके से हो जाता है। कुछ इंस्ट्रूमेंट ऐसे होते हैं जो इसमें पैक करना रहता है,
जी जी।
इसमें रख के पैक करना रहता है। तो इसकी सील करने की मशीनें हैं।
अच्छा।
कुछ प्लास्टिक के इंस्ट्रूमेंट भी होते हैं।
हम्म।
ज़्यादा यूज इस सीट का यूज ज़्यादातर प्लास्टिक इंस्ट्रूमेंट के लिए होता है। तो प्लास्टिक इंस्ट्रूमेंट जो स्टाइल करते हैं हम लोग वो ETO में करते हैं। ये हमारी ETO machine है।
इसका काम क्या होता है?
ये जो प्लास्टिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं जैसे गॉगल्स हुआ, मास्क हुआ, ज़्यादातर तो यूज एंड थ्रो ही हैं, लेकिन बहुत सामान ऐसे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म।
कुछ इंस्ट्रूमेंट भी होते हैं जिसमें प्लास्टिक का हैंडल होता है या कुछ जिसमें प्लास्टिक लगा हो। तो ये ETO machine है, इसमें ये वाटर से नहीं होता, ये गैस से स्टाइल किया जाता है।
अच्छा, मतलब कीटाणु को खत्म करने का।
ख़त्म करने के लिए ये ETO gas पड़ती है इसमें, तो उससे स्टाइल होता है।
हम्म। अच्छा।
इसमें जो सामान हमको पैक करना रहता है
हम्म।
उसमें पैक करके इसमें रख के ये गैस यहाँ डाली जाती है अंदर से।
अच्छा अच्छा। ये कौन सी मशीन है?
ऑटोक्लेव मशीन है
अच्छा, इसका क्या क्या काम है?
ये। बाकी सारे इंस्ट्रूमेंट इसी में स्टाइल किए जाते हैं, प्लास्टिक के अलावा जो भी होता है।
हम्म।
जैसे अरे खोलने का मतलब जैसे इंस्ट्रूमेंट हो गया, तमाम फॉर्सेप हैं, और ये गाज पीस और ये सब भी स्टाइल करने के बाद ही यूज होता है।
हम्म। अच्छा।
तो उसको ड्रम में पैक करके इसमें डाल के स्टाइल करते हैं। जोन है तब ये हमारा स्टाइल जोन है।
हम्म। Sterile zone.
Style zone बिल्कुल पास बॉक्स के ही तर्ज पे हमारे स्टाइल जोन का भी रास्ता बना है। स्टाइल जोन में भी आने के लिए जो हमारा एम्प्लॉय स्टाइल जोन में रहेगा वो स्टाइल जोन में ही रहेगा, वो बार बार अंदर बाहर नहीं होता है।
हम्म। अच्छा, मतलब एक बार अंदर जो चला गया फिर उसको दोबारा नहीं आना है।
स्टाइल जोन में भी हाँ, स्टाइल जोन में भी आने के लिए ये डबल डोर वाला बना है।
अच्छा, दोनों बनाया गया हुआ।
आप यहाँ अंदर आएंगे, उसके बाद यहाँ से, उसके बाद यहाँ एंट्री करेंगे।
हम्म।
ये जो भी आप खाली देख रहे हैं इसमें हमारी एक मशीन और आने वाली है इसी तरह से।
बंद हो जाएगा। अच्छा, कुछ इस तरीके जैसे यहाँ पे लगा हुआ उस।
हाँ ये, हाँ वो यही सेम मशीन यहाँ भी लगेगी, क्योंकि काम यहाँ बहुत ज़्यादा रहेगा, मेडिकल कॉलेज है तो उतने से पूरा नहीं होगा।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो यहाँ स्टाइल करके सामान को रखते हैं।
जैसा कि आप सभी ने देखा कि अवधेश जी ने कितने अच्छे से पूरा सब एक्सप्लेन किया, यहाँ के बारे में सब कुछ बताया है। तो आप सभी को उम्मीद है कि सब कुछ अच्छे से समझ आ गया होगा। तो देख सकते हैं हमारे साथ में अवधेश जी खड़े भी हुए हैं, तो इनका मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि इन्होंने इतने अच्छे से इसको एक्सप्लेन किया है। तो आप सभी भी देखें कि किस तरीके से ऑपरेशन करने के जो टूल्स होते हैं उसको किस तरीके से पूरा इसको साफ सफाई किया जाता है। तो आप सभी ने देखा वो ग्राउंड फ्लोर पे थे हम लोग पूरा, जो कि आप सभी दिखा चुके हैं। अब हम लोग चल रहे हैं फर्स्ट फ्लोर पर, जो कि आप सभी को बताते चले यहाँ पे लोगों की सुविधा को देखते हुए यहाँ पे लिफ्ट का भी इंतज़ाम किया गया हुआ है और सीढ़ी का भी इंतज़ाम किया गया हुआ है। तो हम लोग सीढ़ी की तरफ से चल रहे हैं, जो कि आप हमारे सामने देख भी सकते हैं। पीछे इधर साइड में ये लिफ्ट भी है, देख सकते हैं ये लिफ्ट के अंदर में हम लोग बनाए आए हुए हैं। तो अब यहाँ के बारे में दिखाते हैं फर्स्ट फ्लोर पर कि कितना काम हुआ है और कहाँ पे क्या क्या है। तो अभी हम लोग आ गए हैं फर्स्ट फ्लोर पर। तो फर्स्ट फ्लोर पर आप सभी को दिखाने की कोशिश करेंगे कि इस फर्स्ट फ्लोर पर कितने डिपार्टमेंट हैं, कौन कौन से यहाँ पे सुविधाएं दी जाएंगी, तो आप सभी को दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे जिस हिसाब से सरकारी hospital है उस हिसाब से कितना मेंटेनेंस को इसको बनाया गया है, जो कि यहाँ पे आप सभी पढ़ सकते हैं। ये है टॉयलेट का एरिया और इधर भी कुछ बनाया गया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिपार्टमेंट इस तरीके से काम करता है। देख सकते हैं यहाँ पर पूरा बनाया गया हुआ है बेहद खूबसूरती से, बिल्कुल साफ सफाई से। तो हम आप सभी को एक एक चीज़ सब दिखा रहे हैं। तो हम लोग सेकंड फ्लोर पे आ चुके हैं drashan nagar hospital के ऊपर में, जो कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से नज़ारा यहाँ पर कितना बेहद खूबसूरत। तो आप सभी को हमने सब कुछ डिटेल में दिखाया, तो अभी देख लेते हैं, फिर अगर कुछ और छूटा होगा तो वो भी दिखाने की कोशिश करेंगे। लेकिन आप सभी को पहले फ्रंट कैमरे से आप सभी को दिखाने की कोशिश करेंगे कि यहाँ से कैसा दिखता है। तो यहाँ से आप सभी देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से hospital दिखता है और जगह जगह देख सकते हैं कि मधुमक्खी का छत्ता भी बनाया हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं। और इधर से दिखाने की कोशिश करेंगे, ये सामने ओवर ब्रिज है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से जा रहा है और ये नीचे सामने ग्राउंड फ्लोर खाली हुआ है। तो यहाँ पे हो सकता है पार्किंग बनाए। उधर हमारा छोटा hospital है जो कि दर्शन नगर के, वहाँ पे देख भी सकते हैं कि उधर भी पार्किंग बनाए गए हुए हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं वेटिंग एरिया है, मतलब इसी तरीके से हर जगह पे मतलब बनाए गए हुए हैं, उसमें नाम दे दिए गए हैं कि इसमें कुछ ये रहेगा, मतलब कि डॉक्टर का एरिया रहेगा, मरीज एडमिट होंगे, या ऑपरेशन रहेगा, या एक्सरा रहेगा, रूम रहेगा, मतलब कुछ भी इसी तरीके से। बाकी सब सेम ही बना है, सिर्फ उसमें नाम दिया गया हुआ है।
क्योंकि सभी नक्शे बिल्कुल सेम जैसे ही बनाए गए हुए हैं, जैसे नीचे है वैसे ऊपर ही है, बस ये है कि नाम चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि फायर के लिए भी पूरी फर्स्ट ग्राउंड से लेके पूरा थर्ड बिल्डिंग तक पूरा दिखाया गया है, मतलब बनाया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो हम लोग चलेंगे बाकी और ऊपर भी, कि ऊपर से नज़ारा दिखाने की कोशिश करेंगे कि ऊपर से दिखता कैसे है। यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरा सब चेयर इंस्टॉलेशन किया जा रहा है। देख सकते हैं कि पूरे हम लोग इसमें डिपार्टमेंट में आए हैं और देख सकते हैं कुछ इस तरीके से पूरा सब पेंटिंग किया गया हुआ है और इसको सब मतलब कंप्लीट किया जा रहा है। तो देख सकते हैं कितने हज़ारों यहाँ पे सब रखे गए हुए हैं चेयर। ये देखिए, ये थर्ड फ्लोर पर है सेमिनार रूम, इसका मतलब कि यहाँ पे बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो देख सकते हैं कि अंदर पूरा चेयर वेयर सब कुछ लगाया हुआ है। तो ये है सेमिनार रूम। तो हम लोग Drashan nagar hospital के अंदर में गलियारे के अंदर में आ गए हैं। जो लोग आप सभी बाहर से देखते हैं कि जो नीला नीला ब्लू कलर का ये शीशा लगा हुआ है, तो उसके अंदर में है हम लोग। तो देख सकते हैं हमारे पीछे का एरिया कुछ इस तरीके से दिखता है। तो हम आप सभी को बैक कैमरे से दिखाने की कोशिश करेंगे। तो जो आप बाहर से देखते हैं ब्लू कलर का, ये वो गलियारा है, देख सकते हैं कितना लंबा है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से बाहर से हम आप सभी को दिखाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ से गेट शीशा भी खुल जाएगा, तो दिखाने की कोशिश करेंगे, ये पूरा नहीं खोलेंगे ये। तो ऊपर से कुछ इस तरीके से नज़ारा दिखता है। तो अभी हम लोग आ गए हैं छत पर, जो कि Drashan nagar hospital के, वो भी 5 फ्लोर को क्रॉस करके इतनी सीढ़ी चलने के बाद हम लोग छत पे पहुँचे हैं। तो यहाँ से आप सभी को पूरा नज़ारा दिखाएंगे कि किस तरीके से Drashan nagar hospital से अपना पूरा शहर दिखता है। तो यहाँ पे तो ऐसा लग रहा है दूर दूर देखने पे कि पूरा कोहरा लगा हुआ है। तो आप सभी को भी दिखाने की कोशिश करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि दूर दूर का नज़ारा, तो हम आप सभी को और ऊपर से दिखाते हैं। आप सभी यहाँ से देख सकते हैं कि जो रेड कलर का है ये कॉलोनी है, और ये जो वाइट कैंपस आप सभी देख रहे हैं ये सब hospital है छोटा वाला। और उधर आप सभी देख सकते हैं Drashan nagar स्टेशन भी दिख रहा होगा आप सभी को, जो कि वहाँ पे सामने से ट्रेन भी आ रही है। और यहाँ से ऊपर का नज़ारा देख सकते हैं कि कितना बेहद खूबसूरत दिख रहा है, कि चारों तरफ सिर्फ हरियाली हरियाली दिख रहा है जंगल की तरह। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। और सामने देख भी सकते हैं वो स्टेशन है Drashan nagar, जो कि ट्रेन वहाँ से गुजर रही है।
जो कि यहाँ पे देख भी सकते हैं कि जो ट्रेन अभी हमने उधर से दिखाया वही ट्रेन अब इधर स्टेशन हॉस्पिटल के सामने से गुजरते हुए देख सकते हैं। यहाँ पे ओवरब्रिज का भी काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे ओवरब्रिज पे सरिया डालने का काम हो रहा है। और देख सकते हैं कि बेहद खूबसूरत यहाँ से Drashan nagar का नज़ारा। और इधर भी आप सभी देख सकते हैं कि उधर पूरा नई नई बिल्डिंग सब बन के तैयार हुई है, जो कि इधर भी ट्रेन जा रही है, क्रॉसिंग बंद है, ये देखिए। और इधर नीचे भी आप सभी देख सकते हैं ये हॉस्पिटल का पहला गेट है, सेकंड गेट उधर भी है, ये देखिए। और यहाँ से दूर से भी देख सकते हैं कि रेलवे ट्रैक जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं ये छोटा वाला हॉस्पिटल है Drashan nagar का, जहाँ पे अभी भी ओपीडी सब चलती रहती हैं। और अभी हम लोग नए बिल्डिंग पे खड़े हुए हैं, तो देख सकते हैं नीचे का नज़ारा कुछ इस तरीके से। और सामने ये पूरा Drashan nagar है, यहाँ से वहाँ तक। और इधर देख सकते हैं क्रॉसिंग खुल गई है, लोग आवागमन कर रहे हैं। तब हम लोग आप सभी को 360 ब्लॉग बना के दिखाएंगे, 360 वीडियो के किस तरीके से अपना ये एरिया दिखता है। यहाँ से आप सभी देख भी सकते हैं Drashan nagar का पूरा नाम किस तरीके से हम आप सभी को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो देख सकते हैं कि बेहद खूबसूरत। और यहीं से सामने पूरा देख सकते हैं ओवरब्रिज का काम भी चल रहा है। देख सकते हैं ये Drashan nagar hospital का पूरा नाम हम आप सभी को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो देख सकते हैं यहाँ की वीडियो आप सभी को बहुत अच्छी लग रही होगी। ये देखिए, आप सभी यहाँ से देख सकते हैं कि नीचे का पूरा कैंपस और ये Drashan nagar hospital की पूरी बिल्डिंग। और देख सकते हैं कि बेहद खूबसूरत यहाँ पर किस तरीके से नज़ारा। और सामने ये है ओवरब्रिज का काम भी चल रहा है, इस पर सरिये डालने का काम हो रहा है। और यह हॉस्पिटल आप सभी देख भी सकते हैं कि किस तरीके से है। यहाँ पे पूरा नाम भी हम आप सभी को दिखा सकते हैं, देख सकते हैं। और आप सभी को अब ऊपर से दिखाने की कोशिश करेंगे कि अपना Drashan nagar दिखता कैसे है। देख सकते हैं चारों तरफ से, ये देखिए कि अपना Drashan nagar hospital पे हम लोग खड़े भी हैं। और यहाँ से देख सकते हैं चारों तरफ बेहद खूबसूरत कि अपना फैजाबाद अयोध्या यहाँ से कैसा दिखता है, ये देखिए। तो वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि यहाँ आज की वीडियो आप सभी कैसी लगी। और यहाँ से आप सभी को बताते चले तो यहाँ से हर वो चीज़ दिख रही है जो आप सभी देखते हैं, जैसे राम जन्मभूमि, हनुमानगढ़ी मंदिर, पेपर मिल, सभी यहाँ के टावर, मकबरा का ये फैजाबाद का मकबरा, गुलाबबाड़ी। लेकिन आप सभी को चाहे धुंधले होने की वजह से ना दिखे क्योंकि पूरे बादल का इसमें कोहरा ढका हुआ है, अपने अयोध्या फैजाबाद को ढक रखा है, लेकिन हम अपनी आंखों से साफ साफ हर चीज़ वो देख सकते हैं। यहाँ से भी आप सभी देख सकते हैं।
इधर का भी कैंपस आप सभी को दिखाने की कोशिश करेंगे, ये देखिए। और उधर भी देख सकते हैं इस पेपर मिल की तरफ से धुआं उठ रहा है। और उधर स्टेशन भी देख सकते हैं Drashan nagar, पानी की टंकी देख सकते हैं, इधर का कॉलोनी देख सकते हैं। तो यह वीडियो हम लोग यहीं पे समाप्त करेंगे। तो उम्मीद है कि यह आज की वीडियो आप सभी को बेहद खूबसूरत, बहुत पसंद आई होगी। तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ। तो इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।